चतियू नेता सह नामचिन बिल्डर राजू सिंग उर्फ गब्बु सिंग के 31 ठीकानों पर कल रेट चल दे थी आयकार विभाग की रेट जो है वो लगतार चल दे थी वहीं बता दे आपको कि ललन सिंग के करीवी भी माने जाते हैं गब्बु सिंग वहीं लगतार जो है एक 30 ठीकानों पर अनेक जगों पर जो है गब्बु सिंग के ठीकानों पर रेट चल दे थी वहीं तमाम जो है बाते सामने निकल के आई वहीं बता दे आपको कि ललन सिंग की करीवी माने जाने वाले जो है नामचिन बिल्डर एवं रिपब्लिक होटल के मालिक राजिव सिंग उर्फ गब्बु सिंग के एक 30 ठीकानों पर आयकार विभाकी छापे मारी चल रही थी बोरिंग कैनाल रोड स्थित जो कभी रवनपत है उसके पास जो है कार्याल है गोविंदा कंश्टक्शन उसमें जो है शापे मारी जो है वो सुरु हुई और वहीं कार रवाई का जो दाइरा है दोफर होते होते बिहार से बाहर तक पहुच गया सुभव ऑफिस उसके बाद सिवपूरी स्थित कनक ब्रेज अपार्टमेंट में छापे मारी हुई इसके बाद जो है कुछ करमचारियों के ठीकानों के जगव पर जो है वो छापे मारी हुई वह करमचारियों के ठीकानों को जो है शुकरबार के डाप तक खंगाला जा रहा था वहीं आईटी ने जो है श्री गोविंद कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के मालिक गब्बु सिंग के पैटन्स जो मुन्ना सिंग है वो और अरविन सिंग जो है वो और संत करमचार विभाग की टीम आ गई थी और इसके बाद कारवाई का दायरा बढ़ता गया गब्बु सिंग की पैचान बिहार में सबसे बरे बिल्डर के रुप में होती है जो स्री सिंग है उनके रिष्ट कई बरे एजो है राजनेताओं से होने की चर्चा है और वहीं पटना के बाहर भी करोडों रुपए का कारोबार फैला हुआ है गब्बु सिंग का अब तक लाखों के गहने और पचास लाख कैस के लावा करोडों के निवेस आधी के दस्तावेस बरामद हो चुके हैं आधा दर्जन जो लौकर है वो मिले हैं वहीं इनको सीच कर दिया गया है बता दे आपको कि अभी तक करोडों की टैक्स शोरी का मामला सामने आया है गाजियाबाद और नोईडा में करोडों के मुल लेके प्लोट अपार्टमेंट और तमाम चीजे जो हैं वो पाई गई है वहीं इसमें शामिल है स्री गोविंद करिश्ट्रक्शन कंपनी विल्ड के बारे में जानकारी में बताया जा रहा है कि वो आपदा विभाग सिचाई विभाग आदी में ठेकेदारी भी करते हैं और रुपए जो है वो कहीं न कहीं सिनेमा कॉंप्लेक्स में भी इनके नाम से एक होटल है और जदियू के राष्ट्रिये अध्यक्ष ललन सिंग के क कारवाई करते हैं तो कोई कारवाई करने दीजिये वहीं बता दे आपको कि गब्बू सिंग के 31 ठीकानों पर जो है वो रेट चली है करीब 50 लाक रुपया जो है कैस्ट पकड़ा गया है वहीं लगतार रेट चल रही है तमाम जो करमचारी है गब्बू सिंग के उनके कई पर जो रेड है वो चली है 50 राक रूपिया सीज कर लिया गया है कई दस्तावेज मिले हैं कई प्रोपटी के जुकागजात वो मिले हैं वहीं बता दे आपको कि लगतार यह जो मुद्दा है बिहार में सुर्खियों में बना है ललन सिंग के करीबी माने जाते हैं क्योंकि महा गडंदन की सरकार है वरतमान में और जिसको लेकर लगतार बीजेपी पर आडोब जो है महा गडंदन की सरकार लगाती है वहीं ललन सिंग में लगतार आडोब जो है वो बीजेपी पर लगाते हुए नजर आ रहते हैं फिलाल इस खबर में इतना ही और भी तमाम खबरो झाल